नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel GK help with JRB पर हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। मित्रों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे प्री बीएसटीसी और Ptet exam 2020 के लिए राजस्थान सामान्य ज्ञान के मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चंस के बारे में। तो वीडियो को अंतिम समय तक ध्यानपूर्वक देखें और अंत में आपसे एक जीके का क्वेश्चन भी पूछा जाएगा जिसका जवाब भी आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो वीडियो को स्टार्ट करें इससे पहले आपसे निवेदन रहेगा कि आपने अभी तक YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें और पास में जो बेल आइकन बनकर आता है इसे प्रेस कर दे ताकि जब भी हम न्यू वीडियो अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने। उन्नीस में गैर सरकारी संगठन नारायण सेवा संस्थान की उदयपुर में स्थापना किसने की थी? बताइए दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो उन्नीस में गैर सरकारी संगठन नारायण सेवा संस्थान की उदयपुर में स्थापना की थी डॉक्टर कैलाश अग्रवाल ने। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। एक्यूरेट डेट याद रखें, 23 अक्टूबर उन्नीस को इस संस्थान की स्थापना की गई थी। चलिए अगला क्वेश्चन है, 1938 में जोधपुर प्रजामंडल का नाम परिवर्तन कर कौन सा राजनीतिक संगठन गठित किया गया? तो मित्रों 1938 में जोधपुर प्रजामंडल का नाम परिवर्तन कर मारवाड़ लोक परिषद संगठन गठित किया गया था। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, बीबी जरीना का मकबरा कहाँ स्थित है? बताइए मित्रों, बीबी जरीना का मकबरा कहाँ स्थित है? तो ये धौलपुर में स्थित है। इसका ऑप्शन ए राइट है। सभी के सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, वीडियो को अंतिम समय तक ध्यानपूर्वक देखें और इसे लाइक जरूर करें। अपने दोस्तों के साथ भी इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन्हें भी फायदा मिल सके। चलिए अगला क्वेश्चन है, ब्रह्माणी माता का प्रमुख मंदिर कहाँ पर स्थित है? ब्रह्माणी माता का जो प्रमुख मंदिर है वो स्थित है मित्रों बारां में। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, एशिया का सबसे बड़ा कृषि फार्म कहाँ पर स्थापित किया गया है? एशिया का सबसे बड़ा कृषि फार्म कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो मित्रों ये स्थापित किया गया श्री गंगानगर में। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, भारतीय लोक कला मंडल कहां पर स्थित है? भारतीय लोक कला मंडल मित्रों उदयपुर में स्थित है। इसका ऑप्शन ए राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भवानी परमानंद पुस्तकालय एवं भवानी नाट्यशाला कहाँ स्थित है? मित्रों भवानी परमानंद पुस्तकालय और भवानी नाट्यशाला ये झालावाड़ में स्थित है। इसका डी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, राज्य में सर्वाधिक गेहूं का उत्पादन किस जिले में होता है?
सर्वाधिक गेहूं का उत्पादन होता है मित्रों श्री गंगानगर जिले में। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। श्री गंगानगर के बाद में दूसरा स्थान है हनुमानगढ़ जिले का, ये भी आपको ध्यान रखना है। सर्वाधिक गेहूं का उत्पादन श्री गंगानगर जिले में होता है, इसीलिए राजस्थान का अन्नागार कहते हैं श्री गंगानगर जिले को। चलिए अगला क्वेश्चन है, हिंदुस्तान मशीन टूल्स अजमेर को किस देश के सहयोग से स्थापित किया गया था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि हिंदुस्तान मशीन टूल्स का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है, तो आपको याद रखना है अजमेर में स्थित है और ये चेकोस्लोवाकिया देश के सहयोग से स्थापित किया गया है। इसका सी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, भूमगढ़ का किला कहाँ पर स्थित है? भूमगढ़ का किला मित्रों टोंक में स्थित है, इसका ऑप्शन ए राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, लक्ष्मणगढ़ दुर्ग किस जिले में स्थित है? दुर्गों से संबंधित क्वेश्चन एग्जाम में एक जरूर पूछा जाता है, तो याद रखना लक्ष्मणगढ़ जो दुर्ग है यह सीकर जिले में स्थित है, इसका डी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, सूचना अधिकार को प्राप्त करने हेतु आंदोलन की शुरुआत मजदूर किसान शक्ति संघ की प्रणेता अरुणा राय द्वारा कहां से की गई थी? आरटीआई आपने नाम सुना होगा, राइट टू इंफॉर्मेशन, इससे संबंधित है वो, और उनका नाम है अरुणा राय। और इन्होंने जो ये आंदोलन शुरू किया था वो किया था ब्यावर अजमेर से, इसका ऑप्शन ए राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मारवाड़ प्रजामंडल की स्थापना किसने जोधपुर में की थी? तो मित्रों मारवाड़ प्रजामंडल इसकी स्थापना जोधपुर में की थी जयनारायण व्यास ने। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, रमन मैग्सेसे पुरस्कार प्राप्त करने वाली राजस्थान की प्रथम महिला है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है ये। तो रमन मैग्सेसे पुरस्कार प्राप्त करने वाली राजस्थान की जो प्रथम महिला है वो है मित्रों अरुणा राय। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय बकरी प्रजनन एवं अनुसंधान केंद्र कहां पर स्थित है? केंद्रीय बकरी प्रजनन एवं अनुसंधान केंद्र रामसर में स्थित है, इसका सी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय ऊंट अनुसंधान केंद्र कहां पर स्थित है? केंद्रीय ऊंट अनुसंधान केंद्र जोहड़बीड़ बीकानेर में स्थित है। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, जाट ओडिसी की उपमा किस शासक को दी गई है? बताइए मित्रों, जाट ओडिसी की जो उपमा है वो किस शासक को दी गई है?
महाराजा सूरजमल को दी गई है। इसका डी ऑप्शन यहाँ पर राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, पश्चिमी क्षेत्र बकरी अनुसंधान केंद्र कहां पर स्थित है? पश्चिमी क्षेत्र बकरी अनुसंधान केंद्र अविका नगर टोंक में स्थित है। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, मेवाड़ के रक्षक के रूप में किनको संस्मरण किया जाता है? यानी कि मेवाड़ के रक्षक के रूप में किसको याद किया जाता है, ये आपको बताना है। ऑप्शन आपके सामने राजेंद्र सिंह, भामाशाह, मालदेव, सूरजमल। तो मित्रों भामाशाह को याद किया जाता है। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, हल्दी घाटी के युद्ध में प्रताप की सेना के अग्रभाग का नेतृत्व किसने किया था? हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था? 18 जून 1576 को। यह क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया एग्जाम में। महाराणा प्रताप और अकबर के मध्य यह युद्ध हुआ था। हल्दी घाटी जो स्थान है वो राजसमंद में है। यहाँ पर बात करें प्रताप की सेना के अग्रभाग का नेतृत्व किया था हकीम खां सूर ने। यह एक पठान सेनापति था महाराणा प्रताप का, यह आपको ध्यान रखना है। इसका सी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, राज्य में खजूर अनुसंधान केंद्र कहां पर स्थापित है? मित्रों इस वीडियो में चार से पांच क्वेश्चन अनुसंधान केंद्र से रिलेटिव पूछे गए हैं। ये सभी के सभी इंपॉर्टेंट अनुसंधान केंद्र है जो एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं, तो आपको ये अच्छी तरह से याद कर लेने हैं। बात करें खजूर अनुसंधान केंद्र तो ये बीकानेर में स्थित है। इसका सी ऑप्शन यहाँ पर राइट है। चलिए बाईसवां क्वेश्चन है, सूचना का अधिकार कब लागू हुआ था? बताइए मित्रों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन आपके सामने, इन्हें ध्यानपूर्वक देखिए फिर इसका जवाब है दीजिए। तो मित्रों सूचना का अधिकार आरटीआई राइट टू इंफॉर्मेशन 12 अक्टूबर 2005 को लागू हुआ था। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, गुरु मित्र योजना के लिए आर्थिक सहायता कहां से मिलती है? गुरु मित्र योजना के लिए जो आर्थिक सहायता मिलती है वो मिलती है यूनिसेफ से। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि राजस्थान में विधानमंडल के उच्च सदन का गठन हो जाता है तो राज्यपाल उसमें कितने सदस्य मनोनीत कर सकते हैं? विधानमंडल का जो उच्च सदन होता है उसका नाम होता है विधान परिषद। अगर इसका गठन हो जाए तो इसमें राज्यपाल कुल संख्या के एक बटा छह सदस्य को मनोनीत कर सकता है। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। और राजस्थान का जो विधानमंडल है वो एक सदनीय है, ये आपको ध्यान रखना है, एक सदनीय है। अगला क्वेश्चन है, राज्य कार्यपालिका की वास्तविक शक्तियां किसके पास होती है? राज्य कार्यपालिका की जो वास्तविक शक्तियां वो किसके पास होती है? मुख्यमंत्री व मंत्रिपरिषद के पास। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में स्वतंत्रता आंदोलन के समय कौन सा शहर पत्रकारिता का प्रमुख केंद्र था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही लोकप्रिय क्वेश्चन है। राजस्थान में स्वतंत्रता आंदोलन के समय कौन सा शहर पत्रकारिता का प्रमुख केंद्र था? तो याद रखना अजमेर, इसका डी ऑप्शन राइट है। मित्रों अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो इसे लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन्हें भी फायदा मिल सके। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में प्रत्येक लोकसभा निर्वाचित क्षेत्र में कितने विधानसभा निर्वाचित क्षेत्र आते हैं? ऑप्शन आपके सामने छः, नौ, आठ, सात। तो मित्रों इसका सी ऑप्शन राइट है, आठ विधानसभा निर्वाचित क्षेत्र आते हैं। यहाँ पर अगर बात करें राजस्थान में जो लोकसभा की सीटें हैं वो है पच्चीस और विधानसभा की सीटें हैं दो सौ। तो मित्रों अगर बात करें एक लोकसभा के अंतर्गत कितनी विधानसभा की सीटें आती है तो आठ आती है। तो पच्चीस आठ कितने होते हैं दो सौ, ये आपको ध्यान रखना है। तो याद रखना राजस्थान में एक लोकसभा निर्वाचित क्षेत्र में आठ विधानसभा निर्वाचित क्षेत्र आते हैं। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में किस मुख्यमंत्री ने सर्वाधिक समय तक अपनी सेवाएं प्रदान की थी? तो मित्रों सर्वाधिक समय तक अगर बात करें तो वो सेवाएं प्रदान की थी मोहनलाल सुखाड़िया ने। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। आधुनिक राजस्थान का निर्माता कहा जाता है मोहनलाल सुखाड़िया को। इन्होंने लगभग सत्रह वर्ष तक मुख्यमंत्री का कार्यकाल संभाला था, ये आपको ध्यान रखना है। और सबसे कम बात करें तो हीरालाल देवपुरा राइट हो जाएगा, लगभग सोलह दिन, ये आपको ध्यान रखना है। लगभग सोलह दिन तक राजस्थान के मुख्यमंत्री रहे थे हीरालाल देवपुरा, जो कि सबसे छोटा कार्यकाल है। अगला क्वेश्चन है, वह दुर्ग जिसके चारों तरफ खाई हो उसे कहते हैं। ऐसा दुर्ग जिसके चारों तरफ खाई हो उसे क्या कहते हैं, ये आपको बताना है मित्रों। उसे कहते हैं पारिख दुर्ग। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, अमर सिंह राठौड़ को राव की उपाधि किसने दी थी? अमर सिंह राठौड़ को राव की उपाधि दी गई थी मित्रों मुगल सम्राट शाहजहां के द्वारा। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। चलिए इकतीसवां क्वेश्चन है, बड़ी मूंछों के कारण मालदेव मुछाला किसे कहा जाता है? बड़ी मूंछों के कारण मित्रों मालदेव मुछाला कहा जाता है मालदेव सोनगरा को। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी नहर का अंतिम छोर कौन सा है? बताइए मित्रों। इंदिरा गांधी नहर का जो अंतिम छोर है वो है मित्रों गडरा रोड। ये जो गडरा रोड स्थान है ये बाड़मेर में स्थित है, ये आपको ध्यान रखना है। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है।
चलिए अगला क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी नहर की कुल लंबाई कितनी है? इंदिरा गांधी नहर की कुल लंबाई कितनी है? तो मित्रों इसकी जो कुल लंबाई है वो है छह सौ उनचास किलोमीटर। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। ये जो छह सौ उनचास किलोमीटर है इंदिरा गांधी नहर की कुल लंबाई है। इंदिरा गांधी नहर की जो फीडर नहर है मित्रों, फीडर नहर इसकी लंबाई कितनी है, ये भी क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है। तो आपको याद रखना है 204 किलोमीटर फीडर नहर की लंबाई है। इंदिरा गांधी नहर का पूर्व का नाम क्या था? पूर्व का नाम था राजस्थान नहर, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए मित्रों अगला क्वेश्चन है, वीर दुर्गादास राठौड़ का जन्म कब हुआ था? वीर दुर्गादास राठौड़ का जन्म कब हुआ था? तो मित्रों इनका जन्म हुआ था 13 अगस्त 1638 ईस्वी में। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, वीर दुर्गादास राठौड़ की मृत्यु उज्जैन में 22 नवंबर 1718 ईस्वी को हुई थी। इनकी छतरी किस नदी के तट पर बनी हुई है? ध्यानपूर्वक क्वेश्चन को देखिए फिर इसका जवाब दीजिए। वीर दुर्गादास राठौड़ की मृत्यु उज्जैन में 22 नवंबर 1718 ईस्वी को हुई थी। इनकी छतरी है वो मित्रों सिपरा नदी के तट पर बनी हुई है। इसका सी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में उल्लेख है कि राज्यपाल की सहायता व परामर्श देने हेतु राज्य में एक मंत्रिपरिषद होगी? बताइए मित्रों, संविधान के कौन से अनुच्छेद में ऐसा उल्लेख है कि राज्यपाल की सहायता व परामर्श देने हेतु राज्य में एक मंत्रिपरिषद होगी? तो ऐसा उल्लेख मिलता है आर्टिकल एक में। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, तो ये आपको याद है रखना है। चलिए मित्रों अगला क्वेश्चन है, गिरधर आसिया द्वारा लिखित डिंगल भाषा का ग्रंथ कौन सा है? गिरधर आसिया द्वारा लिखित डिंगल भाषा का ग्रंथ है मित्रों संगत रासो। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है, संगत रासो। चलिए अगला क्वेश्चन है, पद्मावत की रचना किसने की थी? ऑप्शन आपके सामने दलपत विजय, कवि चंद्रवरदाई, जोधराज, मलिक मोहम्मद जायसी। तो मित्रों पद्मावत की रचना की थी मलिक मोहम्मद जायसी ने। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किन घड़ियों में बेसुध सोए मारवाड़ के सपूत किसकी रचना है? किन घड़ियों में बेसुध सोए मारवाड़ के सपूत, ये जो रचना है वो है कन्हैयालाल सेठिया की। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। कन्हैयालाल सेठिया का संबंध है चूरू जिले से। चूरू जिले का जो सुजानगढ़ है स्थान है वहां पर इनका जन्म हुआ था। और पीथल और पाथल भी इनकी प्रमुख रचना है, लीलटांस भी इनकी प्रमुख रचना है, ये आपको ध्यान रखना है।
अगला क्वेश्चन है, बीकानेर रा राठौड़ा री ख्यात के रचयिता कौन है? बीकानेर रा राठौड़ा री ख्यात के रचयिता है मित्रों दयालदास। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में खोदरीबा क्षेत्र निम्न में से किस खनिज से संबंधित है? बताइए दोस्तों, खोदरीबा जो क्षेत्र है वो है मित्रों तांबा से संबंधित। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्न में से महिलाओं के कान का आभूषण नहीं है। बताइए दोस्तों, इनमें से कौन सा आभूषण कान का आभूषण नहीं है? ऑप्शन आपके सामने लटकन, सुरलिया, जेला, तिमणिया। ये जो तिमणिया आभूषण है मित्रों, ये है गले का आभूषण, ये याद रखना, तिमनिया आभूषण है, ये गले का आभूषण है, आपको ध्यान रखना ये कान का आभूषण नहीं है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। बाकी बात करें लटकन, सुरलिया, जेला, ये सभी क्या है, कान के आभूषण है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा तत्ववाद्य नहीं है? बताइए मित्रों, इनमें से कौन सा तत्ववाद्य, तत्व मतलब तार से बना हुआ वाद्य यंत्र नहीं है। तो यहाँ पर है डी ऑप्शन राइट है, अलगोजा या सुशिर वाद्य यंत्र है, अलगोजा सुशिर वाद्य यंत्र है। बाकी बात करें कमायचा, रावणहत्ता, जंतर, ये सभी क्या है, तत्ववाद्य यंत्र है। अगला क्वेश्चन है, हवा महल का निर्माण किसने करवाया? हवा महल का निर्माण किसने करवाया? तो मित्रों हवा महल का निर्माण करवाया था सवाई प्रताप सिंह ने। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है तो आपको याद रखना है। इसका निर्माण सवाई प्रताप सिंह ने कब करवाया था? तो ये करवाया था सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में, ये याद रखना है आपको। हवा महल का निर्माण सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में सवाई प्रताप सिंह ने कहाँ पर करवाया? जयपुर में। इसके वास्तुकार कौन है? तो आपको याद रखना है इसके वास्तुकार है लालचंद उस्ता। कौन है? लालचंद उस्ता इसके वास्तुकार है। अगला क्वेश्चन है, साहिबराम और लालचंद किस चित्रकला शैली के चित्रकार है? साहिबराम और लालचंद ये मित्रों जयपुर शैली के चित्रकार है, इसका डी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, सुनील टप्पा जो मध्य प्रदेश का भाग था राजस्थान में कब विलय हुआ था? सुनील टप्पा मित्रों ये मध्य प्रदेश का भाग था और इसका राजस्थान में विलय हुआ था एक नवंबर 1956 को। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित जिला कौन सा है? ऑप्शन आपके सामने जोधपुर, बीकानेर, जालोर, जयपुर। इनमें से कौन सा जिला अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित है?
तो इसका बी ऑप्शन राइट है। बीकानेर जो जिला है वो अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित है और राजस्थान की जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है वो पाकिस्तान के साथ लगती है। और कुल लंबाई कितनी है? राजस्थान की जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है वो एक हज़ार सत्तर किलोमीटर लंबी है, ये आपको ध्यान रखना है। इसका नाम है रेड क्लिफ रेखा और इस पर चार जिले आते हैं, श्री गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर और बाड़मेर। यह आपको ध्यान रखना है, तो बीकानेर यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जयपुर नगर के वास्तुकार कौन थे? बताइए मित्रों, जयपुर नगर के जो वास्तुकार है वो कौन थे? ऑप्शन आपके सामने Vidyadhar Bhattacharya, Mirza Ismail, colonel James Tod, Sawai Jai Singh द्वितीय। तो इसके वास्तुकार थे विद्याधर भट्टाचार्य। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट है और ये प्री बीएसटीसी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा भी गया है, तो आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, राज्यपाल अपना त्यागपत्र किसे देता है? राज्यपाल अपना त्यागपत्र किसको देता है? ऑप्शन आपके सामने राष्ट्रपति को, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को, प्रधानमंत्री को, मुख्यमंत्री को। तो राज्यपाल अपना त्यागपत्र देता है राष्ट्रपति को, इसका ऑप्शन ए राइट है। और आज का अंतिम क्वेश्चन है, तहसीलदार की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तहसीलदार की नियुक्ति मित्रों की जाती है राजस्व मंडल द्वारा। इसका ऑप्शन ए राइट है। राजस्व मंडल का मुख्यालय कहाँ स्थित है? अजमेर में स्थित है। तो दोस्तों ये थे मोस्ट इंपोर्टेंट 50 क्वेश्चन। आपको यह वीडियो कैसा लगा यह वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और इन 50 क्वेश्चन में से आपके कुल कितने क्वेश्चन राइट हो रहे हैं यह भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। यहाँ पर आपका मूल्यांकन भी हो जाएगा और राजस्थान सामान्य ज्ञान से संबंधित आपकी कैसी तैयारी चल रही है वो भी आपको पता चल जाएगा। और आपसे निवेदन रहेगा कि आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिले जाएगा। मेरे साथ जुड़ने के लिए इंस्टाग्राम आईडी के माध्यम से भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। चलिए बात करते हैं जो लास्ट वीडियो में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था उसके बारे में। लास्ट वीडियो में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि संगरिया में ग्रामोत्थान विद्यापीठ की स्थापना किसने की थी? तो मित्रों संगरिया में ग्रामोत्थान विद्यापीठ की स्थापना की थी स्वामी केशवानंद ने। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट था और आप सभी ने इस क्वेश्चन का जवाब है राइट दिया। आपको पुनः कहता हूं क्वेश्चन का जवाब आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखा करो। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में। आज का क्वेश्चन है, राजस्थान की प्रथम महिला मुख्य सचिव कौन बनी थी? ऑप्शन आपके सामने श्रीमती कुशाल सिंह, वसुंधरा राजे, श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह पाटिल, ममता देवी। इस क्वेश्चन का जवाब आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना है। नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।